हेलो, सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। मैं रोहित कुमार UC LIVE से हम आपके लिए एक नई सीरीज़ लेके आए हैं जिसमें हम जो LUCENT book है उसके जितने भी एमसीक्यू हैं वो हम पूरे ही डिस्कस करेंगे। उस बुक को हम पूरा ही डिस्कस करेंगे। जो आपके जो आने वाले एग्ज़ाम है, जैसे एसएससी जो के एग्ज़ाम चल रहे हैं, जो हमारे पास CGL का एग्ज़ाम चल रहा है, जो हमारे पास अभी नई वैकेंसीज आई हुई हैं, एसएससी एस जो SSC CHSL की वैकेंसीज आई हुई हैं, और जो हमारे पास अभी एसएससी GD का पेपर भी जन जैन में होने वाला है, तो उसके लिए भी ये सीरीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप हमारे चैनल UC LIVE के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करें और आपके आने वाले एग्ज़ाम जो है वो अच्छे रहें। मैं आशा करूंगा कि आप हमारे साथ जुड़ेंगे और अपनी इस तैयारी हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करें। तो आज जो हम मैं आपके लिए लेक्चर लेके आया हूँ, इसमें जो हड़प्पा जो हमारे पास संस्कृति थी, ठीक है, जो हमारे पास हड़प्पा संस्कृति थी, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, उसके बारे में हम मैं यहाँ पे क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो ये जो हमारे पास जो ये हमारे पास सिंधु घाटी जो सभ्यता थी ये कब से कब तक रही थी? तो 2500 बीसी से ये रही थी 1750 बीसी। तो हम इसमें जितने भी एमसीक्यू हैं जो इस बुक में है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मैं उम्मीद करूँगा कि आप मेरा आंसर बताने से पहले एक बार खुद का आंसर ज़रूर देखें, ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, तो आप इसको ध्यानपूर्वक देखें और साथ साथ में नोट्स बनाते रहें। ठीक है जी, तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा कि जो हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो जो हड़प्पा संस्कृति थी उसकी जो खोज की गई थी वो कब की गई थी? तो हड़प्पा संस्कृति तो 1921 में हड़प्पा जो हमारे पास सभ्यता थी उसके बारे में हमें पता चला कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, वहाँ के लोग कैसे रहते थे, उनके क्या रहने के तौर तरीके थे, उसके बारे में हमें पहला जो अवशेष मिला था वो 1921 में मिला था। और ये किसके द्वारा डिस्कवर की गई थी ये भी मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले जो आगे ये क्वेश्चन भी बना हुआ है, तो इसमें आप आपका जो जितने भी क्वेश्चन है वो सारे यहाँ पे डिस्कस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोथल एक ऐसा स्थल है जहाँ निम्नलिखित में से किस सभ्यता का डॉकयार्ड जो हमारे पास डॉकयार्ड पाया गया है। तो वो हमारे पास जो लोथल जगह है, ठीक है, एक लोथल जो प्लेस है वो कहाँ पे है जी? तो वो है गुजरात। कहाँ पे है? गुजरात। तो वहाँ पे हमारे पास किस सभ्यता का जो डॉकयार्ड पाया गया है तो वो किस सभ्यता से बिलोंग करता है? तो वो है सिंधु घाटी। जो हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता थी उसके जो अवशेष मिले हुए हैं वहाँ पे एक हमारे पास डॉकयार्ड जो होता है जहाँ पे हमारे पास जो बंदरगाह टाइप रहता था उस हिसाब से हमारे पास एक जगह मिली हुई है। तो वो किस सभ्यता से संबंधित संबंधित है? तो वो किस सभ्यता से संबंधित है? सिंधु घाटी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग प्राय अपने घरों का निर्माण करते थे। तो जो हमारे पास जो सिंधु घाटी के लोग थे वो अपने घरों को बनाने के लिए किस चीज़ का उपयोग, तो जो सिंधु घाटी के लोग थे वो अपने घरों को बनाने के लिए जो पक्की ईंट होती है उसका उपयोग करते थे। तो देखिए ये सभ्यता कितनी पुरानी है, 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी की है। और इन्होंने भी अपने घरों को बनाने के लिए जो ईंटें यूज़ करी थी वो कौन सी ईंटें यूज़ करी थी, जो पक्की ईंटें जो आजकल हम यूज़ करते हैं वो इन्होंने यहाँ पे यूज़ करी थी। ठीक है जी, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी के लोग किसके साथ व्यापार करते? तो जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी वहाँ के जो लोग थे उनका जो सबसे ज़्यादा व्यापार हुआ करता था वो हुआ करता था मेसोपोटामिया। जो मेसोपोटामिया था उनके साथ जो उनका जो व्यापार था वो सबसे ज़्यादा था। ये जो मेसोपोटामिया है ये को ये सबसे पुरानी सभ्यता है। और ये जो हमारे पास इजिप्ट, जो हमारे पास मिस्र है, ठीक है जी, मिस्र के लोगों के साथ जो थे सिंधु घाटी के लोग थे वो व्यापार किया करते थे, जिसको मेसोपोटामिया। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सिंधु घाटी, सिंधु घाटी की सभ्यता जो हमारे पास नॉन आर्य जो थे उनको क्यों कहा जाता था? तो जो थे ये क्या थे, वो ये एक शहरी थे, शहरी थे मतलब जो हमारे पास जो सिंध हमारे पास सिविलाइजेशन थी कौन सी, इंडस वैली जो सिविलाइजेशन थी वो नॉन आर्यन थे, बिकॉज क्योंकि वो क्या थे, एक बहुत ही मतलब शहरी लोग थे, शहरों में रहने वाले लोग थे, उनको ज़्यादा पता था क्योंकि वो ग्रामीण नहीं थे, इसलिए जो वहाँ उनको नॉन आर्य आर्यन आर्यन कहा जाता था, क्योंकि नॉन जो आर्यन लोग थे वो क्या थे, वो हमारे पास गांव में रहने वाले लोग। बट ये जो थे सिंधु घाटी के जो लोग थे ये कहाँ रहते थे, तो इनका जो हमारे पास एक क्या था, इनका जो सभ्यता मिली हुई है उसमें इन्होंने एक इन पक्की इनकी गलियां हुआ करती थी, इनके जो घर पक्के हुआ करते थे, अच्छा ड्रेनेज सिस्टम हुआ करता था। इस घाटी में जो ड्रेनेज सिस्टम था वो भी अच्छी तरह से इन्होंने बनाया था। तो ये एक बेल हमारे पास बेल बेल डिफाइंड जो इनका जो स्ट्रक्चर था घरों का रहने का, जो शहर के बनाने का, इनकी हर एक गलियां जो थी एक दूसरे से लिंक थी, ठीक है जी। और इनके जो बड़े लोग थे वो शहर के बीच में रह रहा करते थे और जो गांव के लोग थे वो उनके आस पड़ोस में रहा करते। तो, तो ये जो सभ्यता थी ये बड़ी ही फेमस सभ्यता थी और बड़े ये प्रसिद्ध और अच्छे लोग थे जिन्होंने मतलब जब उस टाइम भी इनकी जो शहर थे वो पक्के थे और वहाँ की जो ड्रेनेज सिस्टम था, जो पानी का सिस्टम था वो भी बहुत अच्छा था। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में निम्नलिखित सभी कथन सत्य हैं एक के सिवाय, मतलब किसके सिवाय, जो सिंधु घाटों घाटी का कौन सा ऐसा कथन है जो सही नहीं है। सिंधु घाटी सभ्यता एक उन्नति शहरी सभ्यता थी, ये बात बिल्कुल सही है। लोहे के बारे में लोगों को पता नहीं था, बिल्कुल सही है। उनको कौन सी मेटल के बारे में ज़्यादा पता नहीं था, जो लोहा था उसके बारे में उनको कोई ज़्यादा जानकारी नहीं थी। ये कहना मुश्किल है कि लो, कि लोग किस जाति के थे, ठीक है जी। तो ये जो थे हमें इसमें जो बात है ये बिल्कुल इसमें बोला गया है, ये इसमें नहीं कही गई है कि हमें नहीं पता, ये कहना मुश्किल है कि वो लोग किस जाति के थे, ठीक है जी। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका गलत है, ठीक है जी। लोग कृषि के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे, तो लोगों लोग जो थे वो कृषि के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे, तो ये जो ये जो सभ्यता है, ये जो ऑप्शन है ये भी सही है। तो इसमें से जो ऑप्शन नंबर सी है, जो हमारे पास सिंधु घाटी के जो संबंध, सिंधु घाटी के संबंध निम्नलिखित में से किस कथन के सत्य हैं, तो ये सारे के सारे जो कथन है ये बिल्कुल सत्य हैं सिवाय इसको छोड़कर कि ये कहना मुश्किल है कि लोग किस जाति के थे, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्थानीय नाम जो मोहनजोदारो है वो उसका मतलब क्या है? तो जो मोहनजोदारो है इसका जो मीनिंग होता है लोकली इसको क्या कहा जाता था? मृतकों का टीला। कि जो हमारे पास मोड ऑफ डेड था उसके नाम से इनको जाना जाता था कि मोहनजोदड़ो जो है, जोदड़ो जो है इसको क्या कहा जाता है, तो इसको क्या क्या कहा जाता है हमारे पास मृतकों का टीला। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता। सिंधु घाटी की सभ्यता की विशेषता क्या थी? जो हमारे पास टाउन प्लानिंग की इनके जो शहर बने हुए थे वो वेल प्लान थे कि उनको पता था कि हमें कैसे बनाना है। मैंने अभी आपको समझाया था कि इनकी जो गलियां हुआ करती थी वो एक दूसरे से जुड़ी हुई करती थी। जो इनके जो अच्छे जो शाही घराना हुआ करता था वो आ, सबसे ऊपर रहता था और बाकी जो उसकी जो प्रजा थी वो नीचे रहती थी। तो ये इनके इनके पास एक पूरी तरह से प्लान था कि इनको अपने शहर को कैसे सेटअप करना है। तो इनका जो मुख्य विशेषता क्या थी, टाउन प्लानिंग, कि इनको पता था कि हमें अपने शहर को कैसे बसाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो मोहनजोदड़ो की खुदाई में मिली एक जो हमारे पास नृत्यांगन की प्रसिद्ध आकृति किससे बनी हुई है? तो वहाँ पे जो हमारे पास जो मोहनजोदारो की जो खुदाई की गई थी वहाँ पे एक हमारे पास डांसिंग गर्ल की एक जो हमारे पास फिगर मिली थी, तो वो किस मेटल से बनी हुई है, वो बड़ी बार ये पेपर में क्वेश्चन आ चुका है, तो ये बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो हमारे पास डांसिंग गर्ल की जो हमारे पास मोहनजोदारो में जो हमें ये खुदाई के दौरान जो मिली थी, तो ये किस मेटल से बनी हुई थी, तो ये बनी हुई थी ब्रॉन्ज, जो हमारे पास कांस्य, जो हमारे पास कांस्य है उससे ये बनी हुई थी, ठीक है जी। ये भी बड़ी बार पेपर में क्वेश्चन आ चुका है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस जानवर के बारे में नहीं जानती थी? देखिए जो सिंधु घाटी के लोग थे उन्हें एक जानवर के बारे में नहीं पता था, और वो कौन सा जानवर था? बैल के बारे में उन्हें पता था, घोड़े के बारे में उन्हें पता था, हाथी के बारे में उन्हें पता था, और जो जिराफ है, ठीक है जी, जो जिराफ है इसके बारे में इन्हें पता नहीं था। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है जी, तो सिंधु घाटी के लोग, उनको बैल का भी पता था, घोड़ा क्या होता है उसका भी पता था, हाथी क्या होता है उसका भी पता था, परंतु जो जिराफ थे उसके बारे में इनको कोई नॉलेज है नहीं थी। तो इसका जो है ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से सिंधु घाटी में खुदाई के अवशेष मिले, कौन सा एक वाणिज्यिक और आर्थिक विकास की जो इंगित करता है? तो जो हमारे पास जो हमने जो हमारे हमने खुदाई की थी सिंधु घाटी की, तो वहाँ पे हमें एक कमर्शियल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में हमें पता चलता है। तो वहाँ पे जो थी वो हमारे पास जो सील्स, ठीक है, जो हमारे पास क्या रहते थे, ये जो हमारे पास होती है एक स्टैंप हुआ करती थी कि भाई ये हमारे हमारे राज्य की एक स्टैंप है, जिस पे ये स्टैंप लगी होगी तो वो जो होगा वो इस राज्य का सामान होगा। तो वो जो हमारे पास सील बनी हुई थी, हर एक जो जैसे सिंधु घाटी सभ्यता थी, अगर वो व्यापार करती थी तो व्यापार के जो जो भी सामान हुआ करता था उस पर उस चीज़ की स्टैंप लगाई जाती थी और दूसरे देश को वो एक्सपोर्ट की जाती थी, ताकि उन्हें पता चल जाए कि ये जो हमारे पास सामान आया हुआ है तो ये कहाँ से आया हुआ है, किस घाटी का है, तो ये सिंधु घाटी का सामान है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सबसे पहले खोजे गए शहर, तो भारत में सबसे पहले कौन सा शहर खोजा गया था? हड़प्पा। ठीक है जी, जो हड़प्पा है वो सबसे पहले इसके बारे में हमें पता चला था कि ये जो हड़प्पा जो शहर है हमने सबसे पहले इसको खोजा था। ये किस घाटी, जो ये जो हड़प्पा संस्कृति या इसको सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। तो इसका जो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है वो है Harappa. Option number A that is the right answer. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंधु स्थल डॉकयार्ड का प्रमाण देता है? मैंने अभी आपको बताया था कि डॉकयार्ड हमें सबसे पहले देखिए, फिर पेपर में क्वेश्चन आ चुका है। तो डॉकयार्ड हमें कहाँ मिला था? जो सिंधु घाटी सभ्यता का जो डॉकयार्ड मिला था वो कहाँ पे मिला था? तो लोथल। मैंने अभी आपको बताया कि जो लोथल है वो कहाँ पे है जी, ठीक है जी, लोथल कहाँ पे है? गुजरात में है। ऑप्शन नंबर इसका जो बी है that is the right answer. ठीक है जी, ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका सही आंसर है। उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करेंगे। ये जो आपके लिए मैं ये जो स्पेशल मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ, ये जो अभी फॉर्म निकले हुए हैं सी एस एच एल के, सी।
S H L के। तो ये जो है हमारे पास जो हमारे पास एग्ज़ाम है ये आफ्टर प्लस टू जो भरा जाता है इस पे, ये इस एग्ज़ाम पे, तो इसमें जो हमारे पास सेम जो एसएससी ने अपने पैटर्न में चेंज किया हुआ है कि पहले क्या हुआ करता था कि जो हमारे पास मेन एग्ज़ाम हुआ करता था वहाँ पे हमारे पास दो ही सब्जेक्ट आते, ठीक है, एक आता था मैथ और दूसरा हमारे पास रहता था। अब क्या कर दिया है कि मेन के एग्ज़ाम में इन्होंने चारों सब्जेक्ट फिर ऐड कर दिए हैं, रीजनिंग भी उसमें रहेगी, ठीक है जी, और उसमें हमारे पास जीके भी रहेगा कि जो जनरल अवेयरनेस है, जो करंट अफेयर है, वो भी इसमें आपका इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप साथ साथ में जो हमारे पास साथ साथ में तैयारी करने के साथ आप इस हिसाब से तैयारी करें कि आपकी मेन की तैयारी भी अच्छी हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या कहा गया है, देखिए हड़प्पा सभ्यता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? मानक हड़प्पा मोहर मिट्टी से बनी थी, गलत है जी, कि उनकी जो मोहर थी वो आ, किसी मेटल से बनाई गई थी। हड़प्पा के निवासियों को ना तो तांबे और ना ही कांसे का ज्ञान था, ये गलत है, क्योंकि जो हमारे पास उनके जो उनको किसके बारे में पता था, ब्रॉन्ज के, क्योंकि वहाँ पे हमें जो मेटल मिली थी उनके उनको तांबे के बारे में भी पता था, लोहे के बारे में उन्हें नहीं पता, ठीक है जी, लोहे के बारे में वो नहीं जानते थे, बट कांसे और जो तांबा था उनके बारे में उनको पता था। जो हमारे पास हड़प्पा सभ्यता ग्रामीण आधारित है, गलत है जी, क्योंकि वो एक क्या थी, शहरी सभ्यता थी, क्योंकि उनके जो टाउन प्लानिंग उनके सबसे पहले हमें पता चला था कि उनको अपने शहर को किस हिसाब से उन्होंने डेवलप किया था, उन्होंने वेल उसको डिफाइन करके उसको बनाया था, तो ये ऑप्शन भी सही हो गया, मतलब गलत हो गया। हड़प्पा के निवासी कपास उगाते थे और उसका प्रयोग करते थे, ठीक है जी, ये जो हड़प्पा संस्कृति है वो अपना जो व्यापार करते थे वो सबसे ज़्यादा जो उगाते थे वो क्या उगाते थे, निवासी कपास उगाते थे, कॉटन की खेती करते थे और उसका प्रयोग करते थे। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा काल की एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता लगाया, ठीक है जी, तो जो हमारे पास हड़प्पा संस्कृति थी उन्होंने क्या किया था, उनके पास एक मैंने बोला था कि मैनेजमेंट सिस्टम था, Harappa fine as the earth, कि उनको उनके पास क्या था, एक प्रणाली थी जो जल उन्नति थी, मतलब जल के बारे में उन्होंने जल को इस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट, इस हिसाब से मैनेज किया था, तो उसका पता हमें कहाँ से चलता है, धोलावीरा, ठीक है जी, ये जो धोलावीरा जगह है ये भी कहाँ पे है, गुजरात में। और हाल ही में यूनेस्को के द्वारा, यूनेस्को जो वर्ल्ड हेरिटेज, जो संयुक्त राष्ट्र हमारे पास वर्ल्ड यूनेस्को।
जो यूनेस्को है इसको वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया गया है। भारत में अभी हाल ही में दो जगहों को यूनेस्को ने, जो यूनाइटेड नेशन जो हमारे पास संयुक्त राष्ट्र है उसके द्वारा संस्कृत धरोहर का दर्जा दिया गया है। एक है धोलावीरा जो गुजरात में है और दूसरा है हमारे पास जो रामप्पा टेम्पल है कहाँ पे, तेलंगाना में, उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा ये जो तेलंगाना है, ठीक है जी, जो हमारे पास उसको क्या मिला हुआ है, वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया गया है। किसके द्वारा, यूनेस्को रामप्पा टेम्पल को, ठीक है जी। एक धोलावीरा और दूसरा मैंने आपको कौन बताया जी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है हमारे आने वाले एग्जाम के जो एग्जाम है उसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से किस एक शहर से सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था के घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? तो जो हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता थी वहाँ से हमें क्या मिला हुआ है, कैसे पता चला कि उन्होंने अपने घरों में क्या बनाए थे, कुएं बनाए थे, ठीक है जी, कि वहाँ पानी को स्टोर करने के लिए उन्होंने कुएं बना रखे थे। तो ये हमें कहाँ से पता चला था, जो हमारे पास मोहनजोदारो था वहाँ से हमें उसके अवशेष मिले हुए हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गाजियाबाद जिले के जो आलमगिरीपुर से प्राप्त जो हमारे पास आर्कियोलॉजिकल मतलब जो पुरातत्व खोज खोज दर्शाती है उसे हमें क्या पता चलता है, वैदिक संस्कृति। किसका पता चलता है, वैदिक संस्कृति। जो गाजी गाजियाबाद का जो जिला है कौन सा, जो हमारे पास आलमगीरपुर है, वहाँ से हमें पुरातत्व तत्व खोज दर्शाती है कि हमें उस वहाँ से क्या पता चलता है, किसके बारे में हमें पता चलता है, वैदिक संस्कृति के बारे में हमें वहाँ से पता चलता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कपड़े के लिए कपास की खेती सर्वप्रथम की गई थी। तो जो कपड़े के लिए सबसे पहले जो कपास की खेती की गई थी वो कहाँ पे की गई थी, तो भारत में की गई थी। क्योंकि जो हमारे पास हड़प्पा संस्कृति वाले थे वो वहाँ के जो निवासी थे वो किस चीज़ की खेती करते थे, तो वो किस चीज़ की खेती करते थे, कपास की खेती, और उसी का उसी का प्रयोग कपड़ा बनाने में किया करते थे। तो ये जो है सबसे पहले कपड़े के लिए जो कपास की खेती की गई थी वो कहाँ पे की गई थी, तो भारत में की। ऑप्शन नंबर जो इसका डी है that is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में रॉक कट जो हमारे पास आर्किटेक्चर पाया गया है कि जो हमारे पास हड़प्पा संस्कृति है वहाँ पे एक कि जो हमारे पास रोक होती है, जो हमारे पास चट्टान होती है, उसको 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 मतलब क्रोएद कुरेद कर एक आकृतियाँ बनाई गई हैं। तो उसके जो हमारे पास जो हमारे पास उसके अवशेष मिले हैं वो हमें पर उसकी संस्कृति के बारे में हमें कहाँ से पता चलता है, तो जो धोलावीरा है, धोलावीरा कहाँ पे है जी, गुजरात में है। मैंने अभी फिर बताया कि इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा दर्जा दिया गया है, ठीक है। और इसी के साथ जो रामप्पा टेम्पल है तेलंगाना का, उसको वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा मिला है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो इसमें से सही कौन कौन से हैं? मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, रोपड़ और जो कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थान है, बिल्कुल जी बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट है, हड़प्पा के लोगों ने सड़कों और जल निकाय व्यवस्था के नेटवर्क के साथ नियोजित शहरों का विकास किया था, बिल्कुल सही है, उनके पास अच्छा ड्रेनेज सिस्टम था। और फिर हड़प्पा के लोग धातुओं का प्रयोग नहीं जानते थे, ये गलत हो गया क्योंकि हड़प्पा को धातुओं का पता था, कौन कौन सी धातुओं का पता था, तांबे का पता था, कि जो तांबा था का पता था, और जो उनके पास कॉपर हुआ करता था उसका उनको पता था। और उनको किसका पता नहीं था, तो लोहे का, उनका लोहा जो हुआ करता था उसके बारे में उनको पता नहीं था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, कि जो हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थान, ठीक है जी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हड़प्पा वासी निम्नलिखित में से किस किसे एक के बार, बारे में नहीं जानते थे? तो हड़प्पा वासी जो निम्नलिखित में से किसी एक के बारे में नहीं जानते तो वो किसके बारे में नहीं जानते, ठीक है। कुएं का निर्माण के उन्होंने किया था, स्तंभों का आर्ट जो हमारे पास रॉक कट उन्होंने बनाया था इसके बारे में, नालियों का निर्माण उन्होंने किया था, बट उनको जो मेहरबाब मेहराब का निर्माण उन्हें नहीं पता था, ठीक है जी। तो इसके बारे में उन्हें नॉलेज नहीं था। तो इसका जो सही आंसर हो गया वो ऑप्शन नंबर डी जो है that is the next question देखते हैं, हड़प्पा काल का एक तांबे का रथ खोजा गया है। तो जो हड़प्पा काल में एक हड़प्पा काल का एक तांबे का रथ मिला हुआ है तो वो हमें कहाँ पे मिला हुआ है, कहाँ पे मिला हुआ है, जो हमारे पास दमाबाद, ठीक है जी, दमाबाद है, ऑप्शन नंबर सी जो है वहाँ पे हमें हड़प्पा संस्कृति के टाइम का एक तांबे का रथ मिला है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। कहाँ पे मिला है, दामाबाद में हमें क्या मिला है, हड़प्पा काल का एक तांबे का रथ मिला। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित स्थलों में से एक एक जहां से सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध बुल सील प्राप्त हुई है। तो हमारे पास जो ए, वो कौन सा स्थान है जहाँ पे हमें सिंधु घाटी सभ्यता में जो हमारे पास जो सील, मैंने आपको बोला कि हमारे पास एक हर एक राज्य के पास अपनी अपनी एक सील हुआ करती थी, चिन्ह हुआ करता था, स्टैंप हुआ करती थी, जिस पे क्या बना हुआ था, बुल बना हुआ था। वो कहाँ पे, वो किस सभ्यता की थी, तो वो किसकी थी, हड़प्पा।
ठीक है जी, तो उनकी जो सील पे थी, जैसे वो अपना सामान भेजते थे तो उस पर एक चिन्ह लगाते थे और उस चिन्ह में किसकी जो हमारे पास जो चिन्ह लगता था उस पर क्या आता था, उस पर एक बैल की जो थी बैल बना हुआ आता था, तो पता चल जाता था कि ये कहाँ से, ये सामान कहाँ से आया हुआ है, तो हड़प्पा से आया। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की थी? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज जो हमारे पास दयानंद साहनी है इनके द्वारा की गई थी। और पहला ही क्वेश्चन था कि इनके द्वारा इसकी खोज कब की गई थी, 1921। ये पहला ही क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था, तो मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन आगे आएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी, तो उनका क्या नाम था, उनका नाम था दयाराम साहनी और 1921 में। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हड़प्पा संस्कृति के की मोहरों और जो हमारे पास टेराकोटा कला पर निम्नलिखित में से किस जानवर का प्रतिनिधित्व नहीं किया गया था? तो जो हमारे पास उनकी जो सील बनी हुई हुआ करती थी और जो उनका जो टेराकोटा जो आर्ट था, जो कला थी, उस पर किस जानवर के बारे में नहीं दर्शाया गया था, कौन से जानवर के बारे में उनको मतलब उन्होंने नहीं उसमें मेंशन किया था, तो वो कौन सी थी? वो गाय। गाय के गाय का उन्होंने उस पर कोई सिंबल नहीं था। बाकी उनकी जो सील बनी हुई थी उस पर जो गैंडा था उस वो भी था, हाथी और बाघ भी उनके उसमें जो उनकी जो सील हुआ करती थी उसमें वो था, आ, उनके बारे में पता था उनको। ठीक है जी, तो गाय का गाय के बारे में उनका उन्होंने उस जानवर के बारे में उनको पता नहीं था। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं, बोला गया है सूची वन को सूची टू से सुनिश्चित कीजिए और सूचियों को निम्नलिखित कूट का प्रयोग करके सही उत्तर बताइए। तो हमें पता है लोथल कहाँ, लोथल में क्या मिला था, डॉकयार्ड मिला था। ठीक है जी, जो हमारे पास बी का है वो है कालीबंगा में जोता हुआ खेत मिला था। ठीक है जी, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है जी, तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए लोथल में अभी हमने पढ़ा क्या मिला, डॉकयार्ड मिला। काली जो कालीबंगा था वहाँ पे जोता हुआ खेत मिला। जो हमारे पास सी है यहाँ पे क्या मिला, एक अभि अभिलेख मिला जिसमें हड़प्पा लिपि के दस बड़े आकार आकारों के चिन्ह थे। और जो हमारे पास बनवाली है वहाँ पे क्या मिला, टेराकोटा हल की जो प्रति प्रतिकृति मिली। ठीक है जी, तो ये ऑप्शन जो है इनको आप अपनी कॉपी में राइट डाउन कर लेना कि हमें हड़प्पा संस्कृति में कहाँ से क्या चीज़ के बारे में पता चला है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और हर एग्ज़ाम में यहाँ से कोई ना कोई क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो यहाँ से ज़रूर रहता है, तो इसको राइट डाउन कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी पहली धातु जिसे धातु थी जिसे मानव ने खोजा और उपकरण के उपकरण उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया? तो औजार बनाने के लिए सबसे पहले जो मानव था उसने किस धातु का यूज़ किया था, तो वो थी कॉपर। ठीक है जी, कॉपर से उसने जो अपने औजार बनाए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, मोहनजोदाड़ो स्थित है। तो मोहनजोदाड़ो कहाँ पे स्थित है? जो लकाना जिला है, ठीक है जी, जो लकाना जिला है वहाँ पे जो है वो मोहनजोदाड़ो स्थित है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। कि पूछा जाएगा कि मोहनजोदाड़ो कहाँ पे स्थित है, तो जो हमारे पास जो हमारे पास लरकाना जिला है वहाँ पे ये स्थित है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मोहनजोदाड़ो और यहाँ पे पाई जा पाई गई मोहरों के बीच में समानता है। तो जो हमारे पास मोहनजोदाड़ो की जो स्टैंप हुआ करती, जो अपनी सील वो लगाते थे, और किस देश की जो मोहर हुआ करती थी उसके बीच में समानता है। तो जो हमारे पास सुमेरिया, ठीक है जी, सुमेरिया जो कंट्री थी उसके साथ उनको वो व्यापार करते थे, तो उन कंट्रियों की जो मोहरें थी, उन एक मोहनजोदाड़ो और एक जो सुमे, सुमेरिया है उनकी जो हमारे पास मोहरें थी उसके बीच में क्या है, समानता मिलती है। ठीक है जी, सिमिलैरिटी है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा के व्यापारिक संबंध किसके साथ थे? तो हड़प्पा के व्यापारिक संबंध किसके साथ थे? तो मेट्रो जो हमारे पास मेसोपोटामिया थी, जिसको अब हम किस नाम से जानते हैं, तो वो मिस्र। ठीक है जी, मिस्र मिस्र की सभ्यता जो है वो सबसे पुरानी है, इसको इजिप्ट बोलते हैं। पहले इसको मेसोपोटामिया के नाम से जाना जाता था। और हड़प्पा जो हड़प्पा के लोग थे वो अपना सबसे ज़्यादा व्यापार किसके साथ करते थे? तो मेसोपोटामिया के साथ करते थे। ठीक है, उम्मीद करूंगा कि आप हमारे चैनल के साथ, UC LIVE चैनल के साथ जुड़ेंगे और अपना जो आपका जो अभी अभी जो हाल ही में वैकेंसियाँ निकली हुई हैं SSC CHSL, जो SSC CHSL की जो वैकेंसीज निकली हुई हैं इसको फिल करेंगे और हमारे साथ जुड़कर अपना जो आ, ये ये जो एग्ज़ाम है इसके इसकी तैयारी को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, इसमें जो हम ये जो हमारे पास मैं ये जो नई सीरीज़ लेके आया हूँ इसमें हम ल्यूसेंट में जितने भी एमसीक्यू हैं, चाहे वो हमारे पास चाहे हड़प्पा संस्कृति हो, मेडेवल हो, मॉडर्न हो, ठीक है, जो हमारे पास जो हमारे पास फिर मेडेवल के क्वेश्चन हो गए, मॉडर्न के क्वेश्चन हो गए, एंशिएंट होगी, वो सारे हम इसमें डिस्कस करेंगे और आप हमारे साथ जुड़कर इन क्वेश्चनों का फ़ायदा ले सकते हैं और अपने आने वाले एग्ज़ामों में सक्सेस सक्सेस पा सकते हैं। तो हमारे साथ जुड़ें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोग निम्नलिखित में से किस जानवर के बारे में नहीं जानते थे? तो उनको किस जानवर के बारे में नहीं पता था? तो उनको किसके बारे में नहीं पता था जी? उनको घोड़े के बारे में नहीं पता था। ठीक है, सिंधु घाटी के लोगों को निम्नलिखित में से किस जानवर के बारे में नहीं पता था? तो जो घोड़ा था उसके बारे में उनको कोई नॉलेज नहीं था। ठीक है जी, घोड़ा क्या होता है उन्हें, उन्होंने वो जानवर नहीं देखा था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। सिंधु सभ्यता इसके लिए विख्यात है। तो सिंधु सभ्यता किसके लिए विख्यात है? ये पहले भी क्वेश्चन आया हुआ, दोबारा फिर पेपर में आया हुआ है। तो सिंधु जो सभ्यता है हमारे पास, जो हमारे पास टाउन प्लानिंग की उनका जो शहर था वो वेल वेल डिफाइंड था, उनको उनके अच्छे ड्रेनेज सिस्टम हुआ करते थे, अच्छी पक्की गलियां हुआ करती थी, उनके जो खाने के लिए अच्छे उन्होंने आ, स्टोर बना के रखे हुए थे। ठीक है जी, जो हमारे पास उनका पानी मैनेजमेंट सिस्टम था, कुएं बना के रखे थे। तो ये एक अच्छी तरह से उन्होंने प्लान करके इसको बनाया था। जो आ, जो बड़े लोग हुआ करते थे वो कहाँ पे रहते थे? वो अपर हाउस में, मतलब शहर के ऊपर ऊपर वाले हिस्से में, ऊपरी भागों में रहा करते थे, और जो उनकी जनता है वो नीचे के वो गाँव में, मतलब नीचे रहती थी। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा वासी किसका प्रयोग नहीं जानते थे? तो उनको किसके बारे में नहीं पता था? मैंने आपको पहले ही बताया कि उनको लोहे के बारे में कोई भी आइडिया नहीं, बाकी उनको कॉपर का भी पता था, कांसे भी उनको पता था और सोने का भी उनको पता था, बट लोहे के बारे में उन्हें नॉलेज नहीं था। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। Option number D that is the right answer. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु लोगों के लिए मुख्य बंदरगाह था? ठीक है जी, तो जो सिंधु लोग व्यापार करते थे, जो हमारे पास सुमेनिया है, जो हमारे पास मेसोपोटामिया था, उनके साथ व्यापार के लिए वो व्यापार किया करते थे, तो उनका एक प्रमुख बंदरगाह हुआ करता था। तो वो बंदरगाह कौन सा था उनका? तो उनका जो वो बंदरगाह था वो था लोथल। और ये जो लोथल है ये कहाँ पे है जी? गुजरात में है। तो गुजरात में एक लोथल है, वहाँ से वे अपना व्यापार किया करते थे। सुमेरिया, जो सुमेनी सुमेरिया है उसके साथ, जो हमारे पास मेसोपोटामिया है उसके साथ वो अपना व्यापार वहाँ उनके साथ किया करते थे। कहाँ से? लोथल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु लोग किसके उपासक? तो सिंधु लोग किसके उपासक थे? जो देवी माता थी उसकी पूजा वो किया करते थे। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. कि सिंधु के लोग जो पूजा कर, किया करते थे, उपासक थे, तो वो किसके उपासक थे? देवी माता के वो उपासक थे। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो हमारे पास आर्यन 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 जो है वो शब्द जो है वो किस आ, किसको डिनोट करता है, तो इसका क्या मतलब था, एक स्पीच ग्रुप, ठीक है, कि एक भाषीय समूह था। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. कि जो आर्यन थे वो क्या थे, एक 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 भाषा बोलने वाला, एक ही भाषा बोलने वाला एक समूह था, जिनको क्या कहा जाता था, आर्यन कहा जाता था। तो ए जो है that is the next question देखते हैं। भारत में चांदी की प्राचीन जो हमारे पास प्रमाण मिले, कि भारत में चांदी के बारे में सबसे पुराने जो प्रमाण मिले वो कहाँ से मिले, तो जो हमारे पास पश्चिम भारत की जो हमारे पास चालकोटिक चालकोटिक जो हमारे पास संस्कृति थी वहाँ से हमें किसके बारे में पता चला, चांदी के बारे में पता चला। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। चांदी के बारे में हमें कहाँ से पता चला था, तो ये जो हमारे पास सभ्यता थी, ये जो हमारे पास संस्कृति थी, यहाँ से हमें पता चला था ये चांदी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन तमिलों के धर्म का विशिष्ट लक्षण है? तो जो हमारे पास सबसे पुराना जो एशियन तमिल धर्मों का सबसे बड़ा जो हमारे पास धर्म विशिष्ट लक्षण था तो वो क्या था, जो वो जो हमारे पास मुरेंग, ठीक है जी, जो हमारे पास मुरेग की पूजा किया करते थे। किसकी पूजा किया करते थे? मुरेग की पूजा किया करते थे। ऑप्शन नंबर जो सी है that is the right answer. कि जो हमारे पास तमिल जो लोग थे वो किस, जो तमिल धर्म के जो लोग थे वो प्राचीन में किसकी पूजा किया करते थे, जो मुरेग है, मुरेंग है उसकी पूजा किया करते थे। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत पर जो फारसी के आक्रमण से प्रभावित नहीं हुए थे? जब हमारे पास हमारे भारत पर फारसियों ने आक्रमण किया था तो उससे उन जो बंदे थे जिनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा था, कोई प्रभाव नहीं हुआ था, वो कौन थे? तो वो कौन थे? मूर्तिकार। ठीक है जी, जो मूर्तिकार थे उनको उनके आक्रमण से कोई भी हानि नहीं हुई थी क्योंकि उनका काम वैसे का वैसा ही चलता रहा। ठीक है जी, वेरी इंपॉर्टेंट है कि जब फारसियों ने भारत पर आक्रमण किया था तो उनके आक्रमण से एक ही बंदों को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। और वो कौन थे? जो मूर्ति बनाते थे, मूर्तिकार जो थे, उन जो शिल्पकार थे, उनको उनके आक्रमण से कोई नुकसान नहीं हुआ था। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता 2500 से लेकर 1800 ईसा पूर्व की अवधि तक किसके आधार पर सौंपी गई है? ठीक है, तो हमें कैसे पता चला है? तो हमने, हमारे पास अगर हमें किसी भी चीज़ के बारे में जानना हो या हमें पेड़ की आयु के बारे में जानना हो या कोई भी चट्टान जो है वो कितनी पुरानी है उसके बारे में जानना हो तो हम क्या यूज़ करते हैं? रेडियो कार्बन डेटिंग। तो इसमें जो रेडियो कार्बन डेटिंग हम यूज़ करते हैं तो कौन सा हमारे पास होता है? सी फोर्टीन जो हमारे पास सी फोर्टीन है इसका प्रयोग किया जाता है हमारे पास किसी भी पुराने अवशेष की उम, उम्र जानने को, आयु जानने को, वो कितना पुराना है या पेड़ की कितनी उम्र हो गई है। तो हम जो यूज़ करते हैं कार्बन जो यूज़ करते हैं वो होता है सी फोर्टीन। सी फोर्टीन कार्बन का यूज़ किया जाता है किसके लिए, रेडियो कार्बन डेटिंग का प्रयोग करके हम ये पता लगा सकते हैं कि ये जो हमारे पास आकृति है या जो हमारे पास ये चट्टान है ये कितनी पुरानी है, ये जो अवशेष मिले हुए हैं ये कितने पुराने हैं। तो ये जो है हमारे पास जो इसको बोलते हैं कार्बन, रेडियो कार्बन डेटिंग, और इसमें जो यूज़ किया जाता है वो सी फोर्टीन जो है ये यूज़ किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी स्थल नहीं है? तो इसमें से कौन सा सिंधु घाटी का स्थल नहीं है? पाटलिपुत्र। ठीक है जी, जो पाटलिपुत्र है इसका आ, ये जो है वो सिंधु घाटी का स्थान नहीं है। रंगपुर जो है ये सिंधु घाटी का स्थान है। जो हमारे पास सुका सुका काट सुका टांग टांगे डोर, जो सुका टांगे डोर है ये इसका पार्ट है। जो लोथल है वो इसका पार्ट है। जो सारे के सारे ये तीनों के तीनों जो है ये सिंधु घाटी के स्थान है, बट जो पाटलिपुत्र है वो इसमें से इसमें नहीं आता है। ऑप्शन नंबर जो हमारे पास ए है that is the next question देखते हैं, आर्यों ने शिल्प कौशल जो कौशल का अभ्यास नहीं किया था तो उनको क्या बनाने नहीं आता था? आर्यन को किस क्या चीज़ बनाने नहीं आती थी? उनको आभूषण बनाने नहीं आते। ठीक है जी, उनको आभूषण बनाने नहीं आते थे। ऑप्शन नंबर जो सी है वो that is the right answer. ठीक है, उन्हें जो वहाँ पे जो आर्यन थे उनको इस चीज़ के बारे में कुछ भी नहीं पता था, आभूषण कैसे बनाते हैं उसके बारे में उनको पता नहीं था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी जो है that is the. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी सभ्यता सभ्यता स्थल में विशाल स्नान गृह की खोज की गई थी? तो ये जो हमारे पास एक बहुत ही बड़ा जो हमारे पास स्नान स्नान गृह मिला था, तो ये कहाँ पे मिला था, ये कहाँ पे डिस्कवर किया था, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ी बार ये पेपरों में आ चुका है। तो सबसे बड़ा जो हमारे पास स्नान गृह मिला है वो कहाँ पे मिला हुआ है? मोहनजोदारो। मोहनजोदारो में हमें क्या मिला हुआ है? एक स्नान गृह मिला हुआ है। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका that is the right. Next question देखते हैं। उम्मीद करूंगा आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करेंगे और आप मुझे ढेर सारा प्यार देंगे ताकि मैं आपको पूरी जो LUCENT book है वो यहाँ पे डिस्कस करूँ और आपके जो भी आने वाले एग्ज़ाम है उसमें ये आपको काफ़ी फ़ायदा पहुँचाए। तो आप हमारे साथ UC LIVE चैनल के साथ जुड़कर वहाँ पे बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि जब भी हमारी वीडियो आए तो उसको उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाए। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी स्थान से प्रथम संयुक्त जो हमारे पास जो हमारे पास सम, समा जो सब धान के साक्ष्य मिलते हैं, जो हमारे पास कहाँ करते थे सब, जो हम सब धान करते थे उसके जो साक्ष्य सिंधु घाटी से सिंधु घाटी के स्थल से मिलते हैं, तो सबसे पहले हमें कहाँ पे मिले थे, कहाँ पे मिले थे? लोथल में। कि जो हमारे पास जो सबको है वो क्या किया जाता है, जो सब धान किया जाता है वो सबसे पहले हमें उसके जो अवशेष मिले थे वो कहाँ से मिले थे जी? लोथल से मिले थे। और लोथल कहाँ है जी? ठीक है जी। और जो हमारे पास मोहनजोदारो है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, तो ये किस नदी के किनारे स्थित है? ठीक है, ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका जो हमारे पास इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह है option number A, that is the right answer. निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी स्थल को काली चूड़ियों के शहर के रूप में जाना जाता है? तो सिंधु घाटी का वो कौन सा स्थल है जहाँ पे काली चूड़ियों काली चूड़ियाँ बेची जाती थी, उस उस नाम से जाना जाता है, किस शहर को उस नाम से जाने जा, जाना जाता है? कालीबंगा। ठीक है जी, जो कालीबंगा शहर है वहाँ पे काली चूड़ियाँ बेची जाती थी सिंधु घाटी के टाइम में, तो इसलिए उस शहर को क्या नाम से जाना जाता है? कालीबंगा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी है दैट इज़ द राइट. मैं आपसे फिर पूछता हूँ, अभी आ, अगर आपने ध्यानपूर्वक वीडियो को देखा होगा तो हमारे पास जो मिस्र मिस्र के साथ जो सिंधु घाटी वाले जो हड़प्पा संस्कृति वाले थे वो वहाँ उनके साथ जो सिंधु घाटी वाले थे वो व्यापार करते थे मिस्र के साथ, तो इनका जो पोर्ट हुआ करता था कि जो मिस्र के साथ व्यापार किया करते थे वो कहाँ से किया करते थे? लोथल। लोथल में इनका एक बंदरगाह हुआ करता था, वहाँ से ये क्या किया करते थे? व्यापार किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस किस हड़प्पा स्थल में युगल जो हमारे पास सावधान पाया गया है, तो ये कहाँ पे पाया गया है? ऑप्शन नंबर डी लोथल में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो डॉकयार्ड सिंधु घाटी सभ्यता में निम्नलिखित में से किस स्थान पे पाया गया था? तो किस स्थान पे पाया गया था? लोथल। ये भी मैंने आपको पहले बताया है, तो कहाँ पे मिला था? लोथल में। ऑप्शन नंबर जो हमारे पास डी है। अगर आपने सही से वीडियो देखी होगी तो मुझे ये बताइए कि जो चुन चुन धारो था वहाँ पे हमारे हमारे पास क्या मिला था, वो वहाँ से हमें क्या मिला हुआ है, कालीबंगा से हमें क्या मिला हुआ है, और जो हमारे पास बनाबली है वहाँ से क्या मिला हुआ है। मुझे ये तीनों के तीनों अगर आप ध्यानपूर्वक वीडियो को देख रहे होंगे तो आपको पता होगा कि हमें कौन सी चीज़ कहाँ से मिली है, उसके अवशेष हमें हमें कौन सी चीज़ कहाँ से मिली है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? तो हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? तो ऑप्शन नंबर जो ऑप्शन नंबर हमारे पास डी, रावी। ठीक है जी, जो रावी नदी है ये कहाँ से निकलती है? तो रावी नदी हमारे पास हिमाचल प्रदेश से निकलती है, कांगड़ा ज़िले से निकलती है और ये चंबा से होते हुए, ठीक है, चंबा से ये चंबा के फिर जे एंड के में एंटर कर जाती है और ये कराची के पास जो है हमारे पास सिंधु घाटी के साथ मिल जाती है। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास सिंधु नदी है ये कहाँ से निकलती है? ये तिब्बत मानसरोवर से निकलती है। ठीक है जी, आ, ये जो है हमारे पास जो सिंधु जो हमारे पास सिंधु नदी है ये कहाँ पे जाके गिरती है? तो अरब सागर में जाकर गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से सही युग्म को बताइए। जो हमारे पास हल खेत थे वो कहाँ से मिले थे? तो हल खेत का जो हल के खेत है वो कहाँ से मिले थे? ऑप्शन नंबर जो हमारे पास सी है। ठीक है, जो हमारे पास घोड़ों की हड्डियाँ, ठीक है जी, घोड़ों जो हमारे पास घोड़ों की हड्डियाँ हैं वो कहाँ से मिली थी? जो हमारे पास सुरकोटा कोटादा सुरकोटादा जो है वहाँ से मिली थी। जो हमारे पास निचला शहर किलाबंदी ये कहाँ से मिला था? मोहनजोदारो से हमें इसके बारे में पता चलता है। और जो हमारे पास कोई गढ़, कोई गढ़ नहीं है ये हमें कहाँ से मिलता है? जो हमारे पास जो काली, जो हमारे पास ये जो है जो हमारे पास कोई गढ़ नहीं है ये हमें कहाँ से मिलता है? ऑप्शन नंबर बी, जो हमारे पास चूरो धारो से नहीं। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर जो इसका सही है वे है option number C. Option number C जो है that is the right answer. इसको राइट डाउन कर लेना और आपको पता होना चाहिए कि हमें कहाँ से क्या चीज़ मिली हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से कौन सा स्थल भारत में स्थित स्थित नहीं है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल भारत में स्थित नहीं है? हड़प्पा। ठीक है जी, जो हड़प्पा है ये भारत में स्थित नहीं है, ये कहाँ पे स्थित है? पाकिस्तान में। लोथल गुजरात में है, ये बनवाली हमारे पास जो है हरियाणा में है, धोलावीरा जो है ये भी गुजरात। तो ये सारे के सारे जो हमारे पास स्थल है ये कहाँ पे है? भारत में है, हमारे प्यारे भारत में है। ठीक है जी, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करेंगे और वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आने वाले एग्ज़ामों एग्ज़ामों की तैयारी कंटिन्यू करें। धन्यवाद।